आज की जो रेसिपी है ना, देखते ही आप डेफिनेटली ट्राई करने वाले हो। सुबह ब्रेकफास्ट में खाना है या बच्चों को टिफ़िन में देना है, रात में हल्का फुल्का अगर डिनर लेना है तो ये रेसिपी एकदम परफेक्ट है। बिना कोई झंझट घर पे रखे हुए इंग्रेडिएंट के साथ ये रेसिपी बनती है। तो देर किस बात की, चलिए let's start. Hello friends और welcome back to my channel. चलिए आपका काम आसान करती हूँ। ब्रेकफास्ट, टिफ़िन या डिनर के लिए ये रेसिपी एंजॉय कर सकते हैं। इनफैक्ट ट्रैवलिंग कर रहा है तभी भी ये रेसिपी आप लेके जा सकते हैं। स्वीट कॉर्न ले लिया है, इसके दाने निकाल लिए हैं, तो लगभग एक कप के आसपास ये दाने हुए हैं। इसे मैं चॉपर में डाल के चॉप कर लूँगी। चॉपर नहीं है तो आप पल्स मोड पर भी इसे कर ले, बस इसको दरदरा हमें इसको पीस लेना है। चलिए ये रेडी है। अब एक बड़ा सा बोल ले लेंगे, इसमें डालेंगे एक कप सूजी। जो भी कटोरी ले रहे हैं उसके अकॉर्डिंगली ही सारे मेजरमेंट ले लीजिएगा। इसमें मैं डालूंगी आधा कप के करीब बेसन, जो इसको बाइंडिंग भी देगा और परफेक्ट टेक्सचर भी आएगा। आधा कप हम डालेंगे दही, थोड़ा सा खट्टा लेंगे ना तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। बस इसे मिक्स कर लेंगे। अब डालूंगी मैं आधा कप के करीब पानी और इसे मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। अब सूजी डाली है तो थोड़े टाइम इसे फूलने ज़रूर छोड़ना है, तो पाँच मिनट के लिए बस मैं इसे छोड़ रही हूँ साइड में। पाँच मिनट बाद फ्रेंड्स हम इसमें डालेंगे जो स्वीट कॉर्न हमने क्रश किए थे वो, साथ ही में हम इसमें डाल देंगे हरी मिर्च और मैंने अदरक को कद्दूकस करके डाला है एक चम्मच के करीब। एक चम्मच आप हल्दी डाल दें, थोड़ा सा आप गरम मसाला डाल दें, आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाल दें, नमक डाल दें स्वाद अनुसार। इसके बाद चिली फ्लेक्स एक चम्मच डाला है, इससे लुकिंग बहुत अच्छी आती है। धनिया ऐड कर ले और चाट मसाला दो चम्मच के करीब ऐड कर लिया है। अब ये ड्राई ना लगे इसलिए आपको इसमें तेल डालना होगा, गरम करके नहीं, मैं डायरेक्टली ऐसे ही डाल रही हूँ। एक बड़ा चम्मच यानी वन टेबलस्पून के करीब ऑयल डालें, इससे क्या होगा कि ड्राई नहीं बनेगी हमारी रेसिपी। बस सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसमें ऐड करूंगी पानी, तो एक कप और एक चौथाई कप पानी लगा है। ये टोटली डिपेंड करेगा आपकी सूजी की क्वालिटी के ऊपर। इसे मिक्स कर लेंगे। इसमें मैं डाली हूँ एक छोटा चम्मच शुगर का, ये ऑप्शनल है, मुझे थोड़ा पसंद है स्वीटनेस इसमें, इसलिए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। इसे मिक्स कर लेंगे और इस बैटर की कंसिस्टेंसी आप चेक कर लें, ये एकदम परफेक्टली डन है। बस ऐसा ही बैटर हमें चाहिए। चलिए इसे बनाने के लिए हम प्लेट को ग्रीस कर लेंगे ऑयल से, अच्छी तरह से ग्रीस करें, साइड में भी ऑयल लगा लें। अब बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट, हमेशा बैटर को आप डिवाइड करें और फिर आप बेकिंग सोडा या इनो जो भी आप ऐड करना चाहते हैं वो ऐड करें। तो मैंने दो हिस्से में डिवाइड कर लिया है बैटर को। अब इसमें डाल दूंगी एक सैशे इनो का और इसे एक्टिवेट करने के लिए इसमें डालूंगी थोड़ा सा पानी ताकि इनो अच्छी तरह से एक्टिवेट हो जाए। गलती जो सब करते हैं कि इनो डाल के एकदम फटाफट मिक्स करते हैं, वैसा नहीं करना है, हल्के से ही आपको इस तरह से मिक्स करना है। प्लेट हमारी ग्रीस रेडी है, बस उसमें ये बैटर को ऐड कर लेंगे और थोड़ा सा हम टैप कर लेते हैं इसको।
ऊपर से मैं ऐड कर रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च, ताकि लुकिंग में भी अच्छी लगे और टेस्ट में भी बढ़िया। और साथ ही मैं थोड़ा सा चाट मसाला इसके ऊपर स्प्रिंकल कर रही हूँ। और एक पॉइंट कि हमेशा आप स्टीमर को पहले गरम करें, उसके बाद ही आप ढोकला बनाएं, इडली बनाएं। अगर स्टीमर ठंडा होगा वो टाइम लेगा तो फिर सॉफ्ट नहीं बनेंगे, स्पॉन्जी नहीं बनेंगे ढोकला। और ढोकले को हमेशा हाई टेम्परेचर पे ही आपको कुक करना है, तो इसे हाई फ्लेम पर 20 मिनट्स के लिए हम स्टीम कर लेंगे। 20 मिनट्स बाद चलिए चेक कर लेते हैं। तो चेक कैसे करना है आपको, आप नाइफ ले लें, इसमें इंसर्ट करें, क्लीन निकलना चाहिए यानी परफेक्टली डन है। तो इसी पॉइंट ऑफ टाइम पे गैस को ऑफ कर लेती हूँ और इसे अब थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। ठंडा होने के बाद ही आपको इसको कट करना है, अदरवाइज क्या होता है इसके जो एजेस है वो क्लीन नहीं आते, गरम गरम में कट करते हैं तो बिखर जाते हैं ढोकले, इसलिए आप हल्का ठंडा होने के बाद ही इसको कट करें। तो ये टिप भी आप याद रखिएगा। तो देखिए मैंने यहाँ ढोकले को कट कर लिया है। अब इसके ऊपर फ्रेश कटा हुआ धनिया ऐड कर लेंगे और थोड़ा सा चाट मसाला मैं स्प्रिंकल कर रही हूँ। और हमारे जो कॉर्न ढोकला है इंस्टेंट वाले वो रेडी है, लग रहे हैं एकदम टेस्टी। चलिए फटाफट से इसके लिए एक तड़का प्रिपेयर करते हैं। तो यहाँ मैंने तेल को गर्म कर लिया है, इसमें एक चम्मच सरसों और एक चम्मच सफ़ेद तिल ऐड कर लिया है। इसे तड़कने देते हैं। इसके बाद इसमें हरी मिर्ची ऐड करते हैं, थोड़ा सा हींग ऐड करते हैं और फ्रेश करी लीव्स। एकदम सिंपल तड़का लगाया है। वैसे आप ऐसे ही स्टीम भी एंजॉय कर सकते हैं, वो भी टेस्टी लगता है। और हम gujarati dhokla है, पातरा है, मुठिया है, हम स्टीम ही ज़्यादा प्रेफर करते हैं, हम तड़का वगैरह नहीं लगाते। बट आज मैंने आपको तड़का बता दिया, सिंपल तड़का है, बट इससे इसका टेस्ट एनहेंस हो जाएगा। तो रेडी है हमारा कॉर्न ढोकला। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की ये रेसिपी? देखते ही बनाने का मन हुआ कि नहीं और मुंह में पानी आया कि नहीं, ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। सुपर इजी ये रेसिपी है, बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं, बच्चों को भी बहुत पसंद आती है। इसके साथ कोई चटनी की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स, ये इटसेल्फ अ होल मील आप बोल सकते हैं। इसमें कॉर्न है, इसमें सूजी है, फिलिंग रेसिपी है फ्रेंड्स। और जो सारी टिप्स आपसे शेयर की वो टिप्स आप ज़रूर फॉलो करें। परफेक्ट आपके फर्स्ट टाइम में ही ये कॉर्न ढोकले बनेंगे। सुपर सॉफ्ट है, बिल्कुल ड्राई नहीं बनने वाले हैं। ट्राई करें और आपके फीडबैक दें। चलिए मैं तो जा रही हूँ इसे एंजॉय करने अपने डिनर में। आप बनाएं और आपके फीडबैक देना ना भूलें। Like, share and subscribe my channel. Till then take care, bye bye.